रक्ताम परम रक्त स्यास्टनम ए भूशिताम ये तो मात्र एक सो साथ पुष्प थे मैंने तो एक सो आठ पुष्प चड़ाने का संकल्प किया था एक पुष्प कम कैसे रह गया? ये क्या कर दिया मैंने? एक पुष्प आधिक कैसे गिल लिया? प्रभु प्रभु आप चिंता ना करें मैं पुष्प जाता हूँ पलभर में सुर्यास्त होने को है हनुमान उन्हें जाकर लोटने का समय शेष नहीं है प्रभु धिकार है मुझ पर मेरी असफल ताके कारण आपकी पूजा असफल हो रही है नहीं हनुमान तुम असफल नहीं होए हो तुम उचित संक्या में पुष्प लेकर आए थे पूजा प्रारम करने के पूर्व स्वभाविक रूप से ही मैंने उन्हें गिल लिया था और उसे में संक्या सही थी बड़ी विचित्र बात है कि अब अब एक कम है संभवत है माथा मेरी परिक्षा ले रहे हैं परम्तु प्रभु आपका संकल्प कैसे पूर्ण होगा देवी एक बार विष्णु जी ने इसी प्रकार मुझे कमल समर्पित किये थे परम्तु जब एक कम पड़ गया तो वो मुझे अपना कमल लैंड समर्पित करने के लिए भी प्रस्तुत हो गये वो पुनह ऐसा ही कर सकते हैं यद्यपी श्री राम स्वय को नारायन अफ्तार नहीं अपितू साधारन नर ही मानते हैं इसलिए ये देखना होगा कि क्या नर रूपे भी प्रभु श्री राम वही संसकार धारन करते हैं या नहीं संकल्प तो मैं अवश्य पून करूंगा मैंने अनेकों बार सुना है कि मेरे नेत्र नील कमल के समान है देवी सीता थो मुझे कमल ने नाम से संबोधित भी करती है मैं अपना नेत्र माता को समर्पित कर उस एक नील कमल की कमी पूरी कर दूंगा और अपनी पूजा अपनी पूजा संपन करूंगा नहीं प्रभू नहीं प्रभू नहीं प्रभू नहीं प्रभू लजशा छील कर दोज़ नहीं प्रभू युजान माता ने लिपरी इच्छा भाई सफल हुए जिस मेरा घुराई सरवरवार प्रकट जग जननी हरशित रामव श्री बज रंगी राम सिया राम सिया राम जै वनुमा हे बोले बाबा हे माता हे कार्तिके मेरा प्रणाम स्विखार कीजे कल्यान हो कल्यान हो मैंने आपकी परिक्षा के लिए ही अंतिम पुष्प यहां से हटा लिया था परन्तु यह देखकर मैं अतिया आनंदित हो कि पहले हनुमान और फिर आप दोनों ही इस परिक्षा में सपल हो रों हनुमान ने इस परिशा के माध्यम से उनह प्रमानित कर दिया कि वे एक सच्चे निश्ठावान समर्पित ठक्त हैं और अब आपने भी सबस्ट प्रमान दे दिया है कि आप सदैव अपने वचन का पालन करने वाले मर्यादा पुर्शोत्तम हैं कि जो आवश्यक्ता पढ़ने पर अपना नेत्र भी फेट करने से चूकेंगे नहीं माता मैं थो मात्र अपना संकल्प पून कर रहा था श्री राम आपने ये भी सिखा दिया कि आप में श्री विष्णुजी का ही संसकार है क्योंकि नारायन रूप में भी आपने अपना नेत्र अर्पित कर दिया था प्रभू ज्यात नहीं आप मुझे प्रभू नारायन के नाम से संबोधित क्यों कर रहे हैं मैं तो स्वयम को मात्र सामान्य एक नर ही मानता हूं यही आपके श्री राम अफ्तार की मर्यादा है कि आप नरूप में अपनी लीला कर फून तत पड़ता से अधर्म का सामना कर रहे हैं और मैं आपको अधर्म के विरुद्ध आपके इस धर्म युद्ध में अधर्मी रावन पर विजय प्राप्त करने का आशीश देती हूं रिजय भवा सफल भवा सकते हैं भक्ती से अधुद्ध शक्ती का संचार होता है परन्तु वो शक्ती की शुबता भक्त की प्रवर्ती निर्धारित करती है एक ओर आप हैं जो अपनी भक्ती से प्राप शक्तियों के अप्रयोग कल्यान कारी कार्यों के लिए करना चाहते हैं और दूसरी ओर है रावन जो अधर्म हेतु निशेध पूजा में लीन है परंतु जो भक्त धर्म का साथ देगा मेरी शक्ती उसी का साथ देगी आपको आशीश है मेरा इस युद में विजये आप ही प्राप करेंगी प्राप करेंगी परंतो माता का आशीश तो रावन भी अपनी निशेध पूजा से प्राप्त करने की चेश्ठा कर रहा है यदि वो भी माता को विवश करने में सफल हो गया तो क्यों पावन पुत्र हनमान ठीक ही कह रहा हूँ न मैं ये तो परिचित स्वर है किसने कहा ये सामने आए जिससे सब प्रारंब होता है वही हूँ मैं और आप वो हो हनमान जिससे सब पूर्ण होता है मैं तो विचार ही कर रहा था कि भोले बाबा का संपूर्ण परिवार यहां है तो अभी तक हमें आपके दर्शन क्यों नहीं प्राप्त हुए मैं दर्शन दू या नहीं परन्तु मैं तो अपने माता पिता के साथ यही विराजमान था किन्तु आपको पुनह यात्रा करनी होगी हनमान वहां जाना होगा जहां रावण अपनी निशित पूजा कर रहा है और अर्धरात्री के पूर्व ही उसके अनुष्ठान को भंग करना होगा अन्यता रावण पुनह अपना अवैदिक जाप पूर कर माता को विवश कर लेगा परन्तु ए गणपती किसी की पूजा रोकना क्या ये अधर्म नहीं होगा विग्न हरता मैं हूँ तो विग्न करता भी तो मैं ही हूँ और रावण के इस कारे में विग्न डालना अति आवश्यक और पूर तह उचत है क्यूंकि अधर्म को रोकना अधर्म कदापी नहीं होता अपितु ऐसी निशित पूजा जो माता को विवश कर दे उसे रोकना ही धर्म है इसलिए हे मरे आदा पुरुशुत्तम श्री राम हनुमान को जाकर अधर्म की शक्ती में व्रिद्धी होने से रोकने की अनुमती दीजिए अन्यता वो अन्याई माता का साथ पाकर अत्यंत शक्ती शाली हो जाएगा मेरा विश्वास कीजिए इसमें कुछ भी अनुचित नहीं हे गौरी नंदन, महादेवसुत, गजमुक गजानन, क्यान मूर्ती हैं आप आप पर पून विश्वास और श्रद्धा है मुझे यदि आपके अनुसार इसमें कोई अधर्म नहीं है तो मैं हनुमान को अनुमती देता हूँ वो शीग रिजाकर रावन को रोकने के लिए हर संभवयत न करे प्रभू, मुझ पर आपने विश्वास कर उस राक्षस को रोकने का अत्यंत महत्व पूर्ण कार्य सौपने के लिए आपका धन्यवाद मैं विश्वास दिलाता हूँ वो अपने निशिद्ध पूजा पूर्ण कर माता को विवश नहीं कर सकेगा विजई भाव अब जब हनुमान अपने धे से क्रियाशील हुए हैं तो रावन अपनी पूजा कभी समाफ्त नहीं कर पाएगा इसके परिणाम स्वरूप युद्ध पूर्ण रूप से न्याय उचित होगा मैं हनुमान को आशीश देती हूँ कि वो सफल हो और धर्म के इस युद्ध में अंतता आपकी ही विजय हो श्री राम आप सबका शुबाशीश पाकर कृतार्थ हुआ मैं मुझे पूर्ण विश्वास है इस युद्ध में अवश्य सफलता प्राप्त करूँगा मैं विजय भावा विजय भावा विजय भावा रख्ताम परम रख्तास्क नम एम भूज़ाम एक उमक्ताम देज संधर मुझे सब भादिक्रमाता अक्षमालाम पानपालाम भै वर्भुस्तम विजय भावा आश्यर्य अपने प्रचंड अवैदिक मंत्र जाब से लंकेश प्रतिकूल हो चुकी शक्तियों को पुना अनुकूल बनाने में सभल हो रहे हैं और समीब जाकर देखता हूँ ये चमतकार प्रतीत होता है दुष्ट रावन की पुजा संपन होने ही वाली है मुझे उसे शिग्र रोकना होगा इस बार उस दुष्ट रावन की पराजय निश्यत है क्योंकि माता सहित भोले बाबा के संपूर्ण परिवार का अशिश प्रभू श्री राम को मिल चुका है और हनुमान भी उस दुष्ट रावन को विफल करके शिग्री लोटते होंगे परन्तु ब्राथा रावन को विफल करना इतना सरल नहीं होगा उन्होंने अपने पूजा स्थल को महाशक्ती शाली कीलन मंत्रों से सुरक्षित कर लिया होगा ऐसी अभेद सुरक्षा को भेद कर वहाँ कोई प्रवेश नहीं कर सकता राथा रावन का कोई अपना निकटम संबंदी भी नहीं प्रतीत होता है रावन ने अपने पूजा स्थल के चारों और अत्यंत शक्ती शाली सुरक्षा चक्र का निर्मान किया है महराज विबिशन क्या रावन का सुरक्षा चक्र हनुमान को भी रोग सकता है हाँ मंत्र से रचित सुरक्षा चक्र अभेद तो होता ही है उसे खंडित करना भी असंभाव होता है इस पारदर्शी सुरक्षा चक्र का तो कोई और चोर कोई अंत ही नहीं दिखाई देता ये तो बास्ताव में अभेद्य ही प्रतीत हो रहा है तुझे बनाशनम जक्ती भूते सनातनी गुड़ा श्री गुड़ा मैडे रखतां पर अभेद्य है प्रूशिटां एक वक्तां देद्य तांधर पुझे सा पिभाव इस्जिमातां अच्छिमालां पारिखालां उखे वर्भुतमं वेद दबी भैस्थितां इस राक्षस के अवैदिक मंत्रों का चाप इतनी शक्तिशाली उर्जा का संचार कर रहा है इस प्रकार तो ये शेग्रेही माता को भे वश में कर लेगा मुझे इस सुरक्षा चक्र को फेद कर उस पार जाने का उपाय करना ही होगा अवैदित मंत्रों द्वारा उत्कीलित स्थल पर कोई भी प्राणी प्रवेश नहीं कर सकता मुझे इस सीक्षन इसे रोक ना होगा एक बार पूजा भंग होई तो पुना ये पूजा नहीं कर पाएगा एक बेद संखर मुझे सबढातहा च्राय कर्स्ता अभामदा अगस् संखेजिन काटपा यूल्ग जय दुझए एंग एक वक्ताम बेक्ता मीधिन संकल्ग ज्यक्तमात किल्ग आट खिमाला सेजिह तोन एंग बोलत अप्ता, वे व्पंदी निफाटां आश्चरिया निफल हो गया मेरा गदा प्रहार और अब ये मेरी और ही रामण ने तो मत्रों से अपने आपको भी सुरक्षित किया हुआ है इस प्रकार तो ये जाब पूर्ड करके माता को विवश करने में सफल हो जाएगा इसका जाब भग करने के लिए मुझे शीगर ही कुछ और करना होगा किन्तु मैं क्या करूँ कोई उपाय तो मुझे ढूना ही होगा सत्त ब्राह्मन के अत्रिक्त कोई अन्य जीवधारी प्रवेश कर ही नहीं सकता और यदी कोई ऐसा करेगा तो उसका विनाज निश्चित है प्राता रावन को रोकना अवश्चक तो है किन्तु शक्ति शाली कीलन मंत्रों से रक्षत शेत्र में हनुमान कैसे प्रवेश कर पाएंगे वो गंभीर रूप से आहत भी हो सकते हैं हनुमान को उस निश्चित शेत्र में प्रवेश करने में कोई कठिनाई नहीं होगी प्रभुश्री राम के नाम का उचारण ही सभी संकटों को दूर कर देता है उनहीं का नाम लेकर रामड के सुरक्षा चक्र में भी प्रवेश करूंगा मैं जए श्रीराम निशनी है आला माली आपार, प्रैस्ट आप नपनापार खाहिजर मोटव कर खाहिए डर्थाम बरब्रथ स्रास्थ नम् एम्हूजिताम कोई तो उपाय होगा इससे रोखने का इसके दसों शेश के बीसों नेत्र एक साथ पुस्तक के मंत्रों पर टिके हुए और जो जो अक्षर ये पढ़ रहा है उसी पर चमक आती है अब परिणाम कुछ भी हो किन्तु ये ग्यात करना ही होगा कि इसका ध्यान पूर्ट अया इन मंद्र के अक्षरों पर ही है या इसका ध्यान यहां से हटता है आश्चर ये है इस मंत्र के लिक परिभी में फिर मुझे कुछ क्यों नहीं हुआ क्योंकि हनुमान सत ब्रामन ही है प्रपौत्र है देव गुरु ब्रियस्पति के रावन कीलन मंत्रों से उस शेत्र को रक्षित करते समय ये भूल गया कि हनुमान वानर तो है किन्तु देव गुरु ब्रश्पति के कुल में जन्म लेने के कारण धर्मपालन के कारण ऑवं श्वी राम के प्रती अपनी श्ष्टम भक्ती के कारण हनुमान ध्रमनत्व से परीपूर्ण है क्योंकि सतकर्म, सदाचरं, उत्कृष्ट ज्पति ही सच्चे भ्रामन की पहचान है ये प्रभु श्री राम के नाम का ही प्रताब है जो केलन मंत्रों से सुरक्षित क्षेत्र ने भी प्रवेश कर पाया में बस अब प्रभु की भक्ति के प्रताब से ही इस राक्षस की ये पूजा भंग करनी है अन्यथा ये हठी राक्षस धर्म युद में अधर्म का साथ देने के लिए देवी माता को अवश्य बिवश कर देगा इस राक्षस के निशिद मंद्रो का हर जाप माता को विवश कर रहा होगा इस दुष्ट का साथ देने के लिए रावन महा हटी है अपनी मंत्र शक्ती से उन्हा विवश कर रहा है मुझे ये अनुमान ने रावन के मंत्र जाप को भंग नहीं किया तो अनर्थ हो जाएगा अनुमान बल एवं बुद्धी में अतुलित है शीग रही उन्हें कोई ना कोई उपाए अवश्य मिल जाएगा इस ने मुझे नहीं देखा इसका ध्यान पूल तया मंत्रों की पुस्तक पर ही है इसका अर्थ है कि ये मंत्रों के एक भी अक्षर में तूटी करना नहीं चाहता अन्यथा मंत्र असफल हो जाएगा समझ गया कि क्या करना है मुझे रावन की निशिद पूजा संपन होने में कुछ ही मंत्रशेश है यदि ये भी पूर्ण हो गए तो युद्समाप्त होने तक देवी तारा को विवश होकर रावन का साथ देना ही होगा रावन बाम प्रिष्ट का मंत्र पढ़ रहा है दाहिने प्रिष्ट पर इसका ध्यान नहीं है अभी यहां के अक्षर को मिटा देता हूं मंत्र पूरा ही नहीं हो पाएगा प्रिष्टी सिवनासरम तुदफी भूते सनातनी गुणा श्री कुणा मैदेवा रखताम परम रखताम एपूजिताम एक वक्ताम एद दुच्छर पूजिताम आठी श्माता अप्रिमालाम पाजिमालाम एपर पूर्दमं वेद दभी रखताम ना जाने हनुमान ब्राता रावन के मंतर जाप को विफल कर पाएंगे भी या नहीं मैंने अंतिन मंतर के अक्षर को मिटा तो दिया है कि तो कहीं ऐसा तो नहीं कि रावन को मंतर स्मरन हो यदि ऐसा हुआ तो रावन के एक कोटी 25 लक्ष जाप पूर्ण होने को है अंति मंतर पूर्ण होते ही विधी के विधान के अनुसार मुझे उसका इक्षित वर देना ही होगा हास्न थाहें भूशताम रक्ताम बरम रक्त सिहास्न थाम यह कस्मात ही क्या होने लगा कहीं मुझसे कोई त्रूटी हो गई है क्या ना राएं ना राएं ना राएं ना राएं त्रूटी तो हो गई है रावन अब पून मंत्र जाप को बार बार दोराने से अशुद हो गया है मंत्र हनुमान की युक्ती सफल हो गई है हसंभव है यह उससे कोई त्रूटी नहीं हो सकती मैं अब भी मंत्र जाप पूर कर लूँगा युमाने से लुट हो गई युदे लुदे लुदे झाल युदे माता ये क्या कर रही है आप मुझसे कोई तुटी हुई है क्या माता हाँ तुटी तुमसे हुई है महाज्यानी रावण मंत्र के एक अक्षर की तुटी जो तुमसे छोट गया मंत्र के हर एक अक्षर में अनेक महाजक्तियाद छुपी होती है जिनके एक भी अक्षर की अनुपस्थिती मंत्र को शुद्ध ही नहीं अनर्थ कारी भी बना देती है ये कैसे हो सकता है माता मैं तो पूले का गृता के साथ आपके मंत्र का जाप कर रहा था माता ये वानर यहां अवश्च ही सीन उस एक अक्षर की अनुपस्थिती से मंत्र का उचारण सहस्त्रो बार शुद्ध हुआ है खन्ने दो चुकी है तुमारी पूजा अब तुम्हें मेरी क्रिपा नहीं मेरा कोप भोगना होगा शाप मिलेगा तुम्हें नहीं माता नहीं ऐसा मत कीजिए भक्त तुम्हें आपका मता भक्ती धर्म के लिए की जाती है अधर्म के लिए नहीं अब अन्थ होगा तुम्हारे पाफ के सामराज्य का अन्थ होगा अधर्म का अन्थ होगा तुम्हारा रावर्ट कर्मो का परिराम सब को भोगना पड़ता है तुम भी भोगो के अपने पाप कर्मो का डंड कर्मो कर्मो कर् impact कर्मो अ कर्याब वेलाश तुम भैसा मनी कर्मो भी वोग्जिर अथे अव मिन नाए सुख्रों कर्मोस आ ख Χाहाज पर्षैंट हाहा प्राम 실팉 दंकेश रावार त्राग विजेता सर्वशक्तिमान हुमार और सर्वशक्तिमान के लिए बापपन की काई भी परभाशा नहीं होते मुझे बल्मान का किया हुआ हर कार उचित होता है देवता तक बेवीद रहते हैं मुझे कालू में अपने शत्रों का महादेव और प्रफमदेव का वर्दान प्राप है मुझे मृत्यू तक बेवीद रहती है मुझे फिर कौन कौन देगा दन मुझे काई नहीं काई नहीं किसी की भी सहता किया हो शक्ता नहीं मता आपकी भी किपार नहीं चाहिए मुझे एका की ही युद्ट करूंगा में उत्मन वासी से और अंतुस कहोगा मेरा नहीं बत करूंगा मुझे मेरे हिनी हातों से तुम्हारे क्रोथ में छुपएंगे तुम्हारी लाचारी के स्वर स्पष्ट सुनाई दे रहे हैं मुझे प्रतीत होता है कि स्वामी की पूजा असफल हो गई और धांगी नहीं उनकी में इस बुरे समय में उन्हें प्रसंद करने के लिए मुझे कुछ करना चाहिए जिससे उनका दुख उनका शोग कुछ शणों के लिए शान्थ हो सके अंतिम समय में समभावित दुख से पूर कुछ शण सुक के प्रदान कर सकी तो स्वाय को धन्ने समझूंगी मैं यह रक्त की वर्षा अशुप संकेट अड़ अशुप को शुब में परवर्तित करने की शमता रखता है यह रावान अवैदिक पूजा खंडिता लोटे हनुमत चेत मुदता सेना हरस हरस अभिनन्दन स्मित मुख देखे रभूनन्दन राम सिया राम सिया राम जै हनुमान यह गाथा महबली हनुमत की रुचिकर लीला राम भगति की आपके प्रताप से मैं रावन के अनुष्ठान उसकी निशिद्ध पूजा को खंडित करने में सफल रहा रावन के अनुष्ठान की विफलता की गोंच्टो संपून लंका में गोंज रही हनुमान प्रभू फिर भी रावन का घमंड नहीं तूटा अपने पग पीछे नहीं लेने वाला वो अभी भी शक्ति के मद में चूर है रावन यही आहंकार उसका परीचे है और यही वृती उसे उसके अंथ तक ले जाएगा यही मंदो दरी को अपनी विफलता के बारें बता दिया तो पुना उलाना देने लगेगी वो पुना प्रवचन नारंब कर देगी यह पुष्पसाजित मर्क मेरे स्वाकत के लिए यह पुमादी पुमादादी आएग प्रेगक अद नारंब के लिए वृत हुआँ यह पुमादी दो यह दो पुमादी पारें डिए क्वादी पुमादी आपऴँ यह के आपड़़ग। यह यहादीन भी पूंच मेरे स्वामी की ये दशा प्रणाम स्वामी ये स्वामी कर दो हुआ हुआ है इस प्रकार क्या देख रहे हैं उस कठोर निश्चित पूजा से क्लांट मेरे स्वामी को सुख पहुंचाने के लिए है ये सब परन तुम्हें पूजा में सफल नहीं हो पाया मंदोदरी मैं माता को प्रसन्न नहीं कर पाया माता की सहायता के बिना कल का युद इनके लिए घातक हो सकता है इसीलिए एक पती व्रता नारी के रूप में अब मुझे शेश बचे प्रती एक शन को इनके लिए सुखदाई बनाना है क्योंकि कल कुछ भी हो सकता है वानर वीरो, कल का दिवस उस दुष्ट रावन की पराजे और प्रभूश्री राम की विजय का दिवस होगा, क्योंकि वो दुष्ट रावन, प्रभूश्री राम के समक्ष एक छण भी नहीं टिक पाएगा. आहां नहीं छोड़े उसको! साथियों, कभी भी शत्रु को दुरुबल नहीं समझना चाहिए. कहते हैं, मृत्तु को सम्मुक देखकर, मुशक भी सिंग पर आक्रमन कर देता है. आहत कर देता है सिंग को. और फिर भ्राता लंकेश तो महां बल्शाली है. वो पूर्ण रूप से सज्जित होकर ही उतरेंगे रण भूमी में. विजय के लिए अपनी पूर्ण शक्ती लगा देंगे वो युद्ध में. जो पूर्ण शक्ती के साथ युद्ध ना करें, वो युद्धा ही क्या है. किन्तु अब रावन को उसके पापों का दंड देने का समय आ गया है.